प्रिय दर्शकों, केंद्राधिपति दोष किस किस को लगता है? तो सभी शुभ ग्रहों को केंद्राधिपति दोष लगता है, चाहे वो चंद्रमा हो, चाहे वो बुध हो, चाहे वो देवगुरु हो, चाहे वो शुक्र हो, इन चारों ग्रहों को केंद्राधिपति दोष लगता है। अब आज मैं आपको इस दोष के बारे में कुछ विशेष बातें बताने जा रहा हूं, जरा समझिए। जैसे जन्म कुंडली में दुर्योग हुआ केमद्रुम योग, दुर्योग हुआ विष योग, गुरु चांडाल योग, अंगारक योग, क्या उसी श्रेणी का ये दुर्योग है कि केंद्राधिपति दोष क्या उसी प्रकार से प्रभावित करता है? मैं समझता हूं नहीं। ये दोष, ये जो मैंने दुर्योग अभी गिनाए, उस प्रकार का दुर्योग नहीं है। फिर ये दुर्योग है क्या, इसके गहराई में जाना होगा, चूंकि ये राशिफल का विषय है। यहां मैं बहुत शॉर्ट में इसको बहुत छोटे तरीके से आपको समझाना चाहूंगा, आप समझने का प्रयत्न करिए। ग्रह जो शुभ ग्रह हैं वो लग्न कोई भी हो, जैसे वृषभ लग्न की कुंडली हो तो देवगुरु वहां अकारक हैं, लेकिन इसके बावजूद देवगुरु की जो शुभत्व वाली स्थिति है वो सदैव शुभत्व वाली वैसी ही रहेगी, लग्न कोई भी हो, लग्न कोई भी हो। अब ज्योतिष शास्त्र कहता है कि केंद्र के चारों घरों में पापग्रह अपना पाप प्रभाव नहीं देते। फिर से नोट करिए कि ज्योतिष शास्त्र कहता है कि केंद्र के चारों घरों में पापग्रह अपना पाप प्रभाव नहीं देते और शुभ ग्रह अगर उनकी राशि हो तो अपना शुभ प्रभाव नहीं देते। केंद्र में ही अगर उनकी राशि हो तो अपना शुभ प्रभाव नहीं देते, लेकिन अगर उनकी राशि न हो तो फिर शुभ ग्रह अपना शुभ प्रभाव ही देते हैं। ये केंद्राधिपति दोष को अब यहीं पर समझना है। अब जन्म कुंडली में चाहे वो किसी भी लग्न की कुंडली हो, शुभ ग्रह की महत्ता सदैव ज्यादा है, क्योंकि हमारे जीवन में हर जगह हमें शुभता की आवश्यकता है। संतान चाहिए हमें, विद्या चाहिए हमें, धन चाहिए हमें, ऊंचाई चाहिए हमें, सुख समृद्धि चाहिए हमें, ज्ञान चाहिए, सब गुरु देने वाले हैं। तो शुभता, शुभ ग्रह की जो शुभता है वो हमें सदैव चाहिए। अब कोई ऐसा ग्रह जो आपकी जन्म कुंडली में अपना शुभ प्रभाव ही खो दे तो जाहिर सी बात है कुंडली की एक बड़ी क्षति हुई। कोई शुभ ग्रह अपना शुभ प्रभाव खो दे तो जन्म कुंडली की एक बहुत बड़ी क्षति है। नवग्रह में से कोई भी एक शुभ ग्रह अगर अपनी शुभता को खोता है तो कुंडली इस क्षति की भरपाई नहीं कर सकती, तो कहा ये तो दोष लग गया, ये कुंडली कमजोर पड़ गई, वो चाहे लग्न कोई भी हो। हालांकि यहां पर केंद्राधिपति दोष के साथ इस बात को सदैव ध्यान रखिए कि अगर वो ग्रह अपनी ही राशि में हो, उदाहरणार्थ चंद्रमा अगर कर्क राशि में है केंद्र में, तो वो केंद्राधिपति दोष नहीं होगा। बुध अगर खुद की राशि में बैठे हैं यानी मिथुन में या कन्या में, तो वो केंद्राधिपति दोष नहीं होगा। गुरु खुद की राशि यानी धनु मीन में बैठे हैं केंद्र में, तो वो केंद्राधिपति दोष नहीं होगा। और शुक्र तुला वृषभ में केंद्र में बैठे हैं तो ये केंद्राधिपति दोष नहीं होगा। लेकिन केंद्र में ही गुरु की राशि हो और वो दूसरी किसी राशि में बैठे हो, यानी खुद की राशि में ना होकर के दूसरी राशि में, तो केंद्राधिपति दोष हुआ। क्यों हुआ ये समझ गए, क्योंकि राशि उनकी है केंद्र में और खुद की राशि होने पर वो अपना शुभ प्रभाव खो देते हैं, तो ये क्षति हुई जिसे केंद्राधिपति दोष कहा। अब सवाल उठता है कि जैसा मैंने कहा कि हमें यह विचार करना है कि केंद्राधिपति दोष क्या ये बाकी के जो बड़े दुर्योग हैं उस प्रकार उस समान का बड़ा दुर्योग है? तो ज्योतिष शास्त्र के अगर ध्यान इस बात को ध्यान से समझें तो शुभ ग्रह की शुभता को खो देना एक महानतम क्षति है, लेकिन ये कोई दुर्योग नहीं है। गौर करिएगा, ये दुर्योग नहीं है, एक दोष की स्थिति उत्पन्न हो गई कि इस शुभ ग्रह ने अपनी शुभता खो दी। अब मान लिया जाए कि किसी की जन्म कुंडली में केंद्राधिपति दोष है, तो क्या इस दोष से बाहर निकला जा सकता है? एकदम बड़ी आसानी से। देखिए, अगर आपकी जन्म कुंडली में लग्नपति बली अवस्था में है, अब उन्हीं को केंद्राधिपति दोष लग जाए तो बात ही अलग है, फिर उसके लिए दूसरा रास्ता चुनेंगे। जैसे बुध ही आपके लग्नपति हुए, गुरु आपके लग्नपति हुए और वो केंद्राधिपति दोष से ग्रसित हो गए, तो उस अवस्था में फिर दूसरा रास्ता। लेकिन अगर वो केंद्र में ग्रह अपनी राशि में बैठ, अपनी राशि में नहीं बैठा, केंद्र में उसकी राशि है और उसको केंद्राधिपति दोष लगा है, तो यहां सबसे पहले बता दूं कि अगर लग्न का मालिक बली अवस्था में है तो केंद्राधिपति दोष से चिंतित होने की आवश्यकता नहीं है। एक दूसरा, केंद्राधिपति दोष होने की अवस्था में वो जो भी ग्रह हो, उदाहरणार्थ देवगुरु बृहस्पति ही क्यों न हो, और आप किसी ऐसे लग्न के हो जहां पर देवगुरु कारक नहीं होते, तो भी आप अपनी जरूरत के हिसाब से, उदाहरणार्थ जब शिक्षा का समय हो, जब विवाह का समय हो, जब संतान की चाहत हो, जब जीवन काल में ऊंचाई की चाहत हो, धन समृद्धि की चाहत हो, उस समय विशेष पर ग्रह स्थितियों को देखते हुए गुरु के मंत्र का जप करना और गुरु के उपाय मंत्र जप के रूप में करके आप गुरु को बल प्रदान कर सकते हैं और उनका लाभ ले सकते हैं। वैसे ही आप गुरु से या बाकी के सूर्य से संबंधित लग्न के हैं आप, और यहां पर अगर आपको शुक्र केंद्राधिपति दोष में दिखाई पड़ रहे हैं तो जरूरत पड़ने पर शुक्र से संबंधित जब जरूरतें पड़ेंगी आपके जीवन काल में, चाहे वो दाम्पत्य सुख में कमी आ रही हो, तो वहां पर शुक्र का उपाय करके, शुक्र के मंत्र इत्यादि का जप करके, शुक्र से संबंधित उपायों को करके आप केंद्राधिपति दोष जन्य जो पीड़ा है उससे बच सकते हैं। तो फिर से याद रखिएगा कि केंद्राधिपति दोष जो है ये बाकी के दुर्योगों के समान कोई भयंकरतम दुर्योग नहीं है। यहां पर शुभग्रह अपनी शुभता खो देता है और ये कुंडली की अपूरणीय क्षति है। इसी बात को कहा जाता है केंद्राधिपति दोष, न कि ये कोई महानतम दुर्योग है।